A very good morning to all of you. यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, be the change that you wish to see in the world, it is said by Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi one of the strongest और वेल फेमस लीडर हमारे कंट्री के रहे हैं। इन्होंने भारत का नाम बहुत ऊंचा किया है। ये जो चीज़ें हैं, अगर आप कोई भी चीज़ें समाज में चेंज लाना चाहते हैं तो ये चेंज आप अपने अंदर, इन्होंने बोला है, इनसाइड से लाइए और दुनिया जो है खुद ब खुद बदल जाएगी। तो ये पहले स्वयं एक्सपेरिमेंट करते थे महात्मा गांधी जी ने और उसके बाद चीज़ों को इम्प्लीमेंट करते थे, रिजल्ट उनको बेखूबी मिलता था। तो ये जो चीज़ें बोली गई हैं ये आपको लाभ पहुंचा सकती हैं और ये जो कोट मैं देता हूं इसका इस्तेमाल आप डाइवर्स तरीके से कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल मेंस के आंसर राइटिंग में, एस्से में इसका इस्तेमाल करके आप अच्छे मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब भी एस्से आती है upsc में तो एस्से के रूप में एक स्टेटमेंट दे दी जाती है, उसी पे आपको उसके आंसर को लिखने होते हैं डाइवर्स पर्सपेक्टिव से। तो ये जो चीज़ें हैं इसका उपयोग करेंगे आप अच्छे मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। अब नेक्स्ट जो देख लेते हैं हम, ये upsc के कुछ पुराने 2016 के मैंने क्वेश्चन डाले थे, उसके आंसर आप आज देखा जाएगा। तो उसका जो आंसर है वो देख लेते हैं। क्वेश्चन सबसे पहले, which one of the following currencies has been proposed to be added to the basket of IMF SDR। तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का SDR special drawing right जो होता है उसमें किसका प्रपोजल 2016 में दिया गया था। यह पुराना क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसलिए इसको देखेंगे। तो पहला ऑप्शन है रूबल, दूसरा रांड, तीसरा इंडियन रुपी और चौथा रेनमिनबी। तो renminbi is the right answer. ये करेंसी जो है प्रपोजल में आई थी, रेनमिनबी किसकी है ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Regarding the taxation system of Krishnadeva, ruler of Vijayanagar, consider the following statement. तो विजयनगर का जो किंगडम था वो इस चीज़ के लिए जाना जाता था। अब इसके स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं। Tax rate on land was fixed depending on the quality of the land. तो क्वालिटी ऑफ लैंड के अनुसार जो भूमि का टैक्स था वो निर्धारित किया गया था कि कैसी क्वालिटी ऑफ लैंड है, वहाँ से फसल कैसी उपज हो रही है, उसके आधार पे ये चीज़ें थी। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है private owner of workshop paid an industry tax. जो भी प्राइवेट ऑनर थे वो इंडस्ट्री टैक्स पे करते थे। तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट हैं और टैक्स स्ट्रक्चर्स की वजह से यह एक स्ट्रॉन्ग किंगडम और एम्पायर था। आज का जो क्वेश्चन मैंने डाला है वो 2017 से डाला है। इसको देखते हैं कि इसकी कौन से क्वेश्चंस हैं। तो पहला क्वेश्चंस मैं यहाँ पे दिया हूँ, which of the following statement is are correct, आपको बताना है रिगार्डिंग monetory policy committee. तो monetory policy committee के अनुसार यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो पहला स्टेटमेंट आता है it decides the RBI benchmark interest rate. तो ये RBI benchmark interest rate decide करता है।
दूसरा जो है it is a 12 member body including governor of RBI and reconstituted every year. तो रिकॉन्स्टिट्यूट एवरी ईयर कह रहा होता है कि नहीं होता है ये बताइए। और 12 मेंबर की बॉडी होती है। It function under the chairmanship of union finance minister. तो चेयरमैनशिप किसके अंडर में? यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर के अंडर में आता है। सेलेक्ट करिए करेक्ट आंसर। पहला है 1, दूसरा है 1 एंड 2, तीसरा है 3 ओनली और चौथा है 2 एंड 3 ओनली। तो कौन सा राइट आंसर है कमेंट सेक्शंस में ज़रूर लिखें, तभी आपको अच्छे से ये चीज़ें याद होंगी। और पुराने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस इतनी इंपॉर्टेंट है जिससे आपको एक आइडिया मिलता है, तो इस चीज़ को बिल्कुल प्रैक्टिस करें। सेकंड क्वेश्चन जो मैंने यहाँ पे डाला हुआ है वो भी इम्पोर्टेंट है, वो पॉलिटी से है। अब यहाँ पे देखते हैं which principle among the following was added to the DPSP by 42nd constitutional amendment. तो अब देखते हैं यहाँ पे पहला स्टेटमेंट है equal pay for equal work for both man and women. Second option है participation of workers in the management of industry. Third option जो है right to work, education and public assistance. चौथा जो ऑप्शन है securing living wage and human condition of work to worker. तो ये चारों स्टेटमेंट मैंने बता दिया, कौन सा सही है आप कमेंट सेक्शंस में इसको ज़रूर बताएं। नेक्स्ट जो आता है वो हम लोग देखेंगे कि ये जो दो नेशनल पार्क मैं आपको दिया हूँ, तो मैं प्रतिदिन एक स्टेट का आपको नेशनल पार्क कवर कराता हूँ जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछ दिए जाते हैं, इसलिए उसकी इम्पोर्टेंस को देख के मैं यहाँ पे क्वेश्चंस देता हूँ। तो मुरलेन नेशनल पार्क कहाँ पे है और फांगफुई नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो ये दोनों मिजोरम में है और मिजोरम आपके नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है। मिजोरम एक अच्छी खासी स्टेट मानी जाती है टूरिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसको जाइए, विजिट करिए और जो जो विजिट किए हैं वो कमेंट सेक्शंस में ज़रूर बताएं कैसा रहा वहाँ का ट्रिप। और ये Murlen national park, Phawngpui national park दोनों आप जाके देख भी सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले यहाँ मिजोरम में जो चीज़ें हैं उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे Dampa tiger reserve, Murlen national park, Phawngpui national park और Ngengpui wild life sanctuary, Khuanglung wild life sanctuary, Lengteng wild life sanctuary, Tawi wild life sanctuary, Thorangtlang wild life sanctuary, Pualreng wild life sanctuary, Tukalo wild life sanctuary. तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बहुत सारे हैं और इसकी डिटेलिंग मैं यहाँ पे दे दिया हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको लाभ पहुँचाएगा।
नेक्स्ट आते हैं हम लोग यहाँ पे आज का जो नेशनल पार्क है वो मैं यहाँ पे क्वेश्चन रखा हूँ कि बालपाकरम नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है और नोकरेक नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है। इसको आप कमेंट सेक्शंस में ज़रूर बताएं। आज का एक स्टेट मैंने कवर किया हुआ है, अगर आपको मालूम है तो कमेंट सेक्शंस में ज़रूर लिखें, जिससे आपको लंबे समय तक याद रहेगा। नेक्स्ट आते हैं न्यूज़ की तरफ। तो अमृतपाल को यहाँ पे पुलिस पकड़ ली है पंजाब में और इनको शिफ्ट किया जा रहा है कहाँ पे, आसाम के जेल में। यह एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है। और ये प्रो खालिस्तानी रेडिकल प्रीचर थे। प्रो खालिस्तानी उनको बोला जाता है जो पंजाब से ऊपर का जो रीजन है उसको काट के पंजाब का कुछ पार्ट और ऊपर का कुछ पार्ट लेके एक खालिस्तान कंट्री का डिमांड करते हैं। तो उन्हीं के ये लीडर हैं, इनका नाम है अमृतपाल। देखते हैं क्या होता है। तो नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के तहत इनको धर दबोचा गया है, कहाँ से, मोगा डिस्ट्रिक्ट जो पंजाब में है, और इनको डिब्रूगढ़ जेल में शिफ्ट किया जाएगा। तो अब देखते हैं ये क्या होता है और इनके बारे में क्या-क्या न्यूज़ निकल के आती है। तो ये अभी वहाँ पे गुरुद्वारा में छिपे थे, लेकिन गुरुद्वारा में पुलिस पहुँची नहीं और जिसके कारण यह स्वयं बाहर आए और अपनी अरेस्ट को दिए और बोले हम अरेस्ट से डरते नहीं हैं, अरेस्ट कर लीजिए हमें। ऐसी चीज़ें निकल के आई हैं। नेक्स्ट जो न्यूज़ आता है वो देख लेते हैं। तो बीजेपी जो है यहाँ पे तेलंगाना में पहुँची है और यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि मुस्लिम का जो कोटा है वो हम स्क्रैप करेंगे क्योंकि वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से यहाँ पे लागू हुआ है, इसलिए उसको हम लोग स्क्रैप करेंगे। देखते हैं क्या होता है। और केसीआर फैमिली जो है चंद्रशेखर राव, तो उनकी फैमिली जो रूल कर रही है उस हिसाब से यहाँ पे बातें बोली गई हैं कि एक फैमिली को रूल नहीं करनी चाहिए, फैमिली को पूरी पावर नहीं मिलनी चाहिए, बातें यहाँ पे बोली हैं। तो यहाँ पे यूनियन होम मिनिस्टर साहब ने डिस्क्राइब किया है कि रिजर्वेशन जो मुस्लिम को दी गई है तेलंगाना में, एजुकेशन में, एम्प्लॉयमेंट में, इस चीज़ को वेलफेयर स्कीम के तहत आप लोग डबल बेडरूम हाउसेस जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और वार्न किया गया है कि इसको विड्रॉ करेगी कौन, बीजेपी विड्रॉ करेगी अगर गवर्नमेंट में आती है। तो BJP will scrap all unconstitutional reservations if voted to power. तो इसलिए वोट की डिमांड कर रही है यहाँ पे कि असेंबली में इनको लाया जाए। देखते हैं क्या निकल के आती है इलेक्शंस के बाद। यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट बात ही है जो आपको न्यूज़ में रखनी है, ध्यान में रखनी है, वो क्या है कि केसीआर जो हैं बोला जा रहा है कि वो प्राइम मिनिस्टर बनने के चक्कर में यहाँ पे पड़े हुए हैं और स्टेट को संभाल नहीं रहे हैं, ऐसा बोला जा रहा है। और पीपल के प्रॉब्लम से अभी वो अवगत नहीं है और प्राइम मिनिस्टर बनने की इतनी होड़ है तो वहाँ पे वो अपने पार्टी का नाम बदल के TRS से BRS कर दिए हैं। तो TRS से BRS कर दिए हैं। BRS का पूरा नाम आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं अगर आपको पता हो, जिससे आपको लंबे समय तक याद रहेगा। तो याद रखिए तेलंगाना की जो पार्टी थी वो TRS से BRS हो चुकी है। BJP would add 25% of fund to the contribution made by the state। तो ये 25% ऑफ the fund जो है ये स्टेट के आसपास कंट्रीब्यूशन करेगी। यहाँ पे नेक्स्ट जो न्यूज़ निकल के आता है वो हम देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है फ्रेंड्स, ये देखने वाली है। यहाँ पे याद होगा आपको MP में, मध्य प्रदेश में मास मैरिजेज होती हैं, मास मैरिजेज होती हैं जिसके कारण ये 100, 2000 ऐसे 1000 ऐसे लोगों की संख्या वहाँ पे बैठाकर शादी विवाह कराया जाता है। जिसके कारण उसी में एक इश्यू निकल के आई है कि जितने लोगों का यहाँ पे महिलाओं का विवाह कराया जाता था उतने लोगों का पहले प्रेगनेंसी टेस्ट कराई गई है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आई है, प्रेगनेंसी टेस्ट क्यों कराई जा रही है गवर्नमेंट के द्वारा। तो अपोजिशंस वाले लोग यहाँ पे क्लेम कर रहे हैं कि आपको ये चीज़ें नहीं करानी चाहिए, ये महिला के डिग्निटी के खिलाफ है और महिला के डिग्निटी और रिस्पेक्ट को ध्यान में रखते हुए आपको यहाँ पे कोई भी चीज़ परफॉर्म करना चाहिए जो कि महिला के डिग्निटी के खिलाफ है। लेकिन बात क्या निकल के आ रही है यहाँ पे दिंदोरी डिस्ट्रिक्ट में जो MP PCS के हैं तो बिल्कुल भी इस चीज़ को भूले नहीं, यहाँ से क्वेश्चंस बन सकता है किस डिस्ट्रिक्ट में ये हुआ, तो दिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में हुआ है। और कौन सी स्कीम के तहत ये शादी कराई जाती है ये भी एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है, आपके PCS में पूछ सकता है। तो मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना ये भी पूछ सकता है कि इस स्कीम के तहत कितने अमाउंट दिए जाते हैं, तो 51,000 अंडर this scheme assist किया जाता है वुमेन को। और ये एक ग्रॉस इंसल्ट बोला गया है एडिटर साहब के द्वारा। और more than 200 daughter has come to the fore in mass marriage to be conducted under the मुख्यमंत्री कन्यादान विवाह। तो मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत ये चीज़ें हुई हैं। अब देखते हैं आगे क्या चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो भी हमने टेस्ट कराए हैं उनके, वो टेस्ट उन्हीं के शक के आधार पे कराए हैं, जिसके कारण वहाँ पे ऐसी 4 वुमेन मिली हैं, 4 जिनको जो प्रेग्नेंट थी और शादी करने जा रही थी। तो ऐसी चीज़ें निकल के आई हैं। कितने लोगों का पीरियड का इशू था जिसके कारण शक के आधार पे यहाँ पे कंडक्ट कराया गया टेस्ट, ऐसा न्यूज़ निकल के आ रही है। देखते हैं इस पे क्या होती है, वो आपको न्यूज़ मिलेगी।
यहाँ पे जो डिफेमेशन है वो एक प्रॉब्लम ही क्रिएट करता जा रहा है हमारे कंट्री में। और राहुल गांधी जी को यहाँ पे डिस्क्वालीफाई किया गया है, सभी लोग जानते हैं। और सूरत जो कोर्ट है वहाँ पे सूरत कोर्ट में इनकी सुनवाई हुई है, जिसके कारण अभी तक कोई चीज़ें निकल के नहीं आई हैं और स्टे पे स्टे ये डाले जा रहे हैं, लेकिन डिक्लाइन कर दे रही है वहाँ की जो भी जजेस हैं, तो ये प्रॉब्लम में है। तो इनको 2 ईयर का प्रिजन टर्म दिया गया है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। Magistrate court in Surat allegedly defaming the collective of the people. तो यहाँ पे जो मोदी सभी लोग चोर हैं, इन्होंने ऐसा बोला था राहुल गांधी ने, उसी के आधार पे इनको यहाँ पे कोर्ट सज़ा सुना रही है। और देखते हैं जिसके आधार पे इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है, किस चीज़ से, लोकसभा से। तो जो भी मोदी फैमिली, मोदी कास्ट के लोग हैं, वहाँ पे सारे लोग मिलके इनके ऊपर केस किए थे कि आप ऐसा कैसे बोल सकते हैं, जो कि एक सही भी है। आप किसी भी रूप में किसी एक जाति को लेके सारे लोगों को गलत नहीं कर सकते, ये गलत है कॉन्स्टिट्यूशनली। लेकिन अभी तक ऐसा माना गया है कि ये डिफेमेशन के रूप में खास करके इलेक्शन की रैली में लेके किसी को कोई अभी तक डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया था, लेकिन ये पहला केस निकल के आ रहा है जिनके कारण इनको दो साल की सज़ा भी सुनाई दी गई है और आगे ये डिस्क्वालीफाई ही रहेंगे, तो दिक्कत निकल के आ रही है। अब देखते हैं आगे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट क्या इस पे जजमेंट देती है, वो भी एक इशू निकल के आई है। और देखा जाएगा जो भी इस पे डिफेमेशन पे केस निकल के आई है। तो टू ईयर का पनिशमेंट ये रेयर है। और क्रिमिनल डिफेमेशन जो है is itself a questionable concept. तो यहाँ पे क्रिमिनल डिफेमेशन ये चीज़ें चल रही हैं। और अपोनेंट जो कह रहा है कि वो हरास किया जा रहा है ताकि हम लोग भटक जाएं और अपने मुद्दों से किसी अलग प्रकार से आगे बढ़ें, जिसके कारण लाभ इलेक्शंस में किसी और को होगा। ये चीज़ें यहाँ पे बोली जा रही हैं। अब देखते हैं अपील करेंगे ये हाई कोर्ट आगे के कोर्ट में तो क्या निकल के आता है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट टॉपिक निकल के आ रही है वो ये है कि एक ट्रॉयका बनाने की बात करी जा रही है, एक न्यू ट्रॉयका। राजीव भाटिया साहब यहाँ पे एडिटोरियल लिखे हुए हैं, इम्पोर्टेंट है ये, बहुत अच्छा एडिटोरियल यहाँ पे देते हैं जब इनकी आती है तो इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में एक रीजन है आपका भारत के नॉर्थ ईस्ट में ये चीज़ें, तो यहाँ पे ट्रॉयका बनाने की बात की है। ट्रॉयका में कौन कौन सी कंट्री आ जाती हैं, तो पहले तो नॉर्थ ईस्ट के 8 राज्यों को हम देखेंगे तो अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा एंड सिक्किम, ये आठों राज्य आते हैं। लेकिन इसमें सिक्योरिटी चैलेंज बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण यहाँ के economic development हैम्पर हो जाते हैं, रुक जाते हैं। क्या बहुत सारे इंसर्जेंसी होती है, बहुत सारे और लोकल ट्राइबल मॉइस्ट भी हैं वहाँ पे, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। और मिलिट्री का जो रूल है भारत में नॉर्थ ईस्ट के रीजन में अफसा लगा दिए हैं, स्पेशल आर्म प्रोटेक्शन फोर्स, वो सारी चीज़ें क्रिएट करती हैं प्रॉब्लम। तो यहाँ पे क्या बातें कह रहे हैं ये कि जो हमारी नेबरिंग कंट्री है बांग्लादेश, उसके साथ भी हम लोग कोऑपरेट करके, और जापान जो एक इमर्ज हुआ है significant development partner for both, किसके लिए, इंडिया और बांग्लादेश के लिए, दोनों के लिए एक अच्छा पार्टनर निकल के आया है। तो एक तरफ क्या बोल रहे हैं ये, एक तरफ बांग्लादेश है, दूसरी तरफ जापान है और तीसरी तरफ इंडिया है। तो इंडिया, बांग्लादेश, जापान, ये तीनों को ट्राइका जो बना दिया गया है, इस ट्राइका का बेनिफिट भारत उठा सकता है और नॉर्थ ईस्ट के रीजन को डेवलप करा सकता है, जिसके कारण बांग्लादेश को भी फ़ायदा होगा, इंडिया को भी फ़ायदा होगा और साथ ही साथ जापान को भी फ़ायदा होगा। तो ये कोऑपरेशंस की बातें बोली जा रही हैं, जिसके कारण यहाँ पे तीनों कंट्री को फ़ायदा होगा। बात आती है third India Japan intellectual dialogue जो 11 से 12 अप्रैल 2023 को अभी हुआ है, वह किसके द्वारा होस्ट किया गया है? तो एशियन कॉन्फ्लुएंस इन अगरतला। तो अगरतला में ये चीज़ें हुई हैं, त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है, उस वहाँ पे ये चीज़ें होस्ट किया गया। तो एस्कॉन के द्वारा होस्ट किया गया है, कहाँ पर? अगरतला में। ये चीज़ें याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से बनाए दिए जा सकते हैं। तो इस पर क्या बातें चल रही हैं कि एक path breaking change in north east, ये चीज़ें हो सकती हैं बांग्लादेश, इंडिया, जापान अगर क्लोजर आपस में आए तो। क्या विजन है इस चीज़ को हम देखेंगे। विजन ये है कि मटरबारी डीप सी जो पोर्ट है कहाँ पे, on the south eastern coast of Bangladesh. तो बांग्लादेश का जो डीएसपी है, डीप सी पोर्ट मटरबारी, तो मटरबारी पोर्ट भी आपसे पूछ सकता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंस है। तो ये बांग्लादेश के साउथ ईस्टर्न कोस्ट पे पड़ता है। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन की बात करी गई है, it is being construction with the Japan assistance and schedule to be operation 2027। तो 2027 तक ये ऑपरेशनल हो जाएगी, जापान इसका निर्माण में सहयोग दे रहा है। तो यह एक गेम चेंजर के रूप में निकल के आएगी और देखते हैं लॉन्ग टर्म विजन में बांग्लादेश नॉर्थ ईस्ट के साथ किस तरीके से अपने इंडस्ट्री कॉरिडोर को डेवलप करता है और जिसके कारण वहाँ के लोगों को बेनिफिट मिल जाएगी। तो Bangladesh, India, Japan north east को एक फोकल पॉइंट बना के इन रीजन में डेवलपमेंट कर सकते हैं, जिसके कारण सबको बेनिफिट मिलेगी। यहाँ पे बात करी जा रही है कि अगर ये चीज़ें होती हैं तो किस चीज़ में बढ़ोतरी होगी, कनेक्टिविटी रोड की हो जाएगी अच्छी, रेलवे की हो जाएगी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और रीजनल इंडस्ट्रीज वैल्यू बढ़ेगी, चैन इनके बढ़ेंगे, रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशंस होंगे। ये सारी चीज़ें अगर होंगी तो जाहिर सी बात है नॉर्थ ईस्ट डेवलप होगा, जिसके कारण बांग्लादेश को भी बेनिफिट मिलेगा और जापान वहाँ पे अगर इन्वेस्टमेंट करता है, कोई चीज़ बनाता है, डेवलप करता है, तो उसको भी एक प्रकार से डेवलपमेंट उसका भी होगा, उसका भी विकास होगा। ऐसी चीज़ें निकल के आई हैं इंडिया, भारत और जापान। तो BIG एक प्लेटफॉर्म बनाने की भी बात करी गई है। यह प्लान जो है अच्छा लगता है सुनने में, और कनेक्टिविटी जो है रोड, रेलवे, पोर्ट की अच्छी कर दी जाएगी, जिसके कारण जॉब की अपॉर्चुनिटी वहाँ पे बढ़ जाएगी। तो ये कॉम्प्रिहेंसिव कनेक्टिविटी की बात करी जा रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन बांग्लादेश में और नॉर्थ ईस्ट में भी। ये सारी चीज़ें अगर होती हैं तो बेनिफिट किसको मिलेंगी? भारत को, बांग्लादेश को, जापान को, ये चीज़ को मिलेंगी। लेकिन नॉर्थ ईस्ट एक ऐसा रीजन है अपने भारत में जो बहुत बड़ा नेचुरल रिसोर्स रखता है, जिसके कारण इस पे निगाहें सबकी रहती हैं। चाइना अभी रिसेंटली डोकलाम इशू किया, आपको याद है डोकलाम इशू? तो उस डोकलाम इशू को क्यों किया कि इसी रीजन को वो काटना चाहता है, जो इंडिया का नेक है, जो गर्दन है, वो काटना चाहता था, जिसके कारण नॉर्थ ईस्ट का जो रीजन है वो कैप्चर कर सके। लेकिन अभी भारत बहुत स्ट्रांग पोजीशंस पे कदम रखता है अपनी मिलिट्री पावर को लेके, जिसके कारण वो वहाँ से आगे नहीं बढ़ सके। यहाँ पे बात आती है कि स्ट्रेटजिक लोकेशन नॉर्थ ईस्ट की बहुत अच्छी है, जो बॉर्डर शेयर करता है किसके साथ? नेपाल, भूटान, चाइना, बांग्लादेश, म्यांमार, जो कि एक एसेट के रूप में है। अब इसका हम जो कनेक्टिविटी है उसका इस्तेमाल अगर ट्रेड और इंडस्ट्री के लिए करें तो हम किस प्रकार से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को आगे बढ़ा सकते हैं और देश में लोगों को रोजगार मिलेगा, देश तरक्की की तरफ बढ़ जाएगा। तो agro processing industry, man made fibre, handicraft, assembly, two wheel chair, perhaps mobile phone और फार्मास्यूटिकल, ये सारी चीज़ों का भी हम लोग निर्माण कर सकते हैं और फार्मेसी का भी कर सकते हैं। और एग्रो प्रोसेसिंग इंडस्ट्री तो कमाल की होगी, क्योंकि वहाँ पे रिसोर्स नेचुरल बहुत ज़्यादा है। ये चीज़ें तभी संभव है जब वहाँ की पॉपुलेशंस क्या होगी, एजुकेटेड होगी और services sector को हम एक पोटेंशियल रूप में वहाँ पे देखेंगे। ऐसी चीज़ें यहाँ पे एडिटर साहब बोल रहे हैं। तो चैलेंजेज क्या हैं वो भी हम देख लेते हैं। चैलेंजेज ये हैं कि जापान एक सिंगल इन्वेस्टर है नॉर्थ ईस्ट में, जो कि वर्क सही से नहीं कर पा रहा है। तो इंडिया की कंपनी भी यहाँ पे आनी चाहिए और इन्वेस्ट करनी चाहिए। ये नहीं कि इंडिया कंपनी बस मेन लैंड में ही इन्वेस्ट करे, नॉर्थ ईस्ट पार्ट को छोड़ दे, जिसके कारण प्रॉब्लम निकल के आ रही है। तो flow of investment from Bangladesh भी यहाँ पे कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्शन में चल रही है, इसलिए वहाँ का बिजनेस जो है ईज होना चाहिए थोड़ा, तभी बांग्लादेश के लोग यहाँ पे भी इन्वेस्ट करेंगे। तो तीनों गवर्नमेंट यहाँ पे यहाँ पे एक साथ अगर लिंक करेंगी तभी economic कोऑपरेशन यहाँ पे अच्छा होगा, यहाँ पे बातें बोली गई हैं। इम्पॉर्टेंट आर्गूमेंट ये है कि Bangladesh Shahriar Alam, minister of state for foreign affairs, उन्होंने बोला है कि Dhaka and New Delhi have succeeded almost restoring the pre-1965 infrastructure connectivity between India and Bangladesh। तो यहाँ पे प्री 1965 जो इंडिया बांग्लादेश का रिलेशन था उसको स्ट्रॉन्ग किया है और कनेक्टिविटी को बढ़ाया है, जो कि अभी कनेक्टिविटी बढ़ी है तो लोगों का व्यापार भी वहाँ पे बढ़ा है, जिसके कारण डेवलपमेंट धीरे धीरे आगे बढ़ रही है। दो एडिशनल पॉइंट यहाँ पे इन्होंने दिया है कि पहला क्या है कि issue of regional cooperations and integrations वो भी डिस्कस होना चाहिए, और केवल अटेंशन जो है Bay of Bengal initiative multi sectoral technical and economic, जो कि बिम्स्टेक बोला जाता है। बिम्स्टेक की स्थापना कब हुई आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें ताकि लंबे समय तक याद रहेगा। इसको मान के डेवलपमेंट किया जा रहा है, जिसके कारण ये चीज़ें सामने निकल के आ रही हैं। तो सेल्फ डिफीटिंग है ये चीज़ें। और बिम्स्टेक के साथ में अगर एक ट्राइका को भी देखा जाए, जिसके कारण ट्राइका इंडिया, भारत और इंडिया, बांग्लादेश और जापान तीनों ट्राइका मिलके अच्छे से आगे बढ़ सकते हैं। सेकेंड जो गोल बात करी जा रही है connectivity larger part of South Asia and South East Asia जो रिक्वायर है वो भी एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में आगे बढ़ सकती है। और leadership can come from the triad of the Bangladesh, India, Japan. तो बीजेआई जो है एक इम्पॉर्टेंट लीड रोल प्ले कर सकता है और इसमें डेवलप कर सकता है, ये राजीव भाटिया जी का कहना है। नेक्स्ट जो एडिटोरियल है वो देख लेते हैं। इंडिया एक मोस्ट पॉपुलस कंट्री बनती जा रही है और यह बून है कि बेन है, ये पाप है कि अभिशाप है, इसी पे यहाँ पे चर्चा है। तो देखते हैं मिड 23 में अभी जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार India international sport state of population का जो रिपोर्ट है वो उसके अनुसार बोली गई कि मिड 23 में इंडिया ये चीज़ें क्रॉस कर जाएंगी और reaping the available demographic dividend. तो क्या हम लोग अपने डेमोग्राफिक डिविडेंड का उपयोग फ़ायदा अच्छे डायरेक्शंस में कर पाएंगे? अगर कर पाएंगे तो कैसे, वही यहाँ पे बातें चल रही हैं। तो देखते हैं क्या यहाँ पे बोला जा रहा है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि हमें अपने चीज़ों को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि नेचर ऑफ पॉपुलेशंस ग्रोथ कैसी है और साइज इसकी, कंपोजिशन इसकी और मैकेनिज्म इसकी देखनी पड़ेगी अपने कंट्री में, ताकि हम इसको डेमोग्राफिक डिविडेंड में बदल देंगे। कोई भी कंट्री की पॉपुलेशंस अगर सिंपल सी बात करी जाए, वहाँ के लोग स्किल्ड हैं, वहाँ के लोग एजुकेटेड हैं, उनकी हेल्थ अच्छी है, उनके पास जॉब है, उनके पास इनकम का अच्छा सोर्स है, वहाँ की गवर्नमेंट अच्छी पॉलिसीज़ बनाती हैं। ये सारी चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट हैं जी जो आपको मैं बता रहा हूँ। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं आपको एक अच्छा डेमोग्राफिक डिविडेंड के रूप में निकल के आती हैं। डेमोग्राफिक डिविडेंड का क्या मतलब होता है यहाँ पे हम देखेंगे तो जो पॉपुलेशंस होती है अगर वो स्किल्ड होती है तो उसको एक डिविडेंड माना जाता है, एक एसेट माना जाता है किसी भी कंट्री में। क्यों? कि अगर आप स्किल्ड हैं तो आप कहीं भी कमा खा लीजिएगा, कहीं भी कंट्री को किसी भी रूप में economic बेनिफिट आप दे सकते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही हैं। भारत की फर्टिलिटी की बात की जाए, टोटल फर्टिलिटी रेट की बात की जाए तो 2 है 2023 में अभी, और जो कि एक डिक्लाइनिंग नेचर में है। और ये अच्छी बात है कि भारत में 2 चिल्ड्रेन पॉलिसी की बातें भी करी जा रही हैं। देखते हैं कहाँ तक ये आगे बढ़ता है। और एक्सपीरियंस पॉजिटिव ग्रोथ की भी करी जा रही है, और जो चीज़ें 2064 में डी एक्सेलरेट हो जाएंगी। तो देखते हैं जो अभी भारत की टोटल फर्टिलिटी रेट है वो 2 है, लेकिन डी एक्सेलरेट करने की बात की जाए 2064 तक, देखते हैं क्या होता है। हम लोगों को किस चीज़ को करने की आवश्यकता है, तो we need to look at the age composition of the population. ये पॉपुलेशन के एज कंपोजिशंस को देखना है कि कौन कितने साल के हैं, कितने उम्र है उनकी, और जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है वो कितने आती है। ध्यान रहे ये क्वेश्चंस स्टेट pcs में कई बार पूछा गया। तो वर्किंग एज पॉपुलेशन 15 से लेके 64 तक आती है, तो 15 से 64 तक आती है। और जो डिपेंडेंट पॉपुलेशन है 0 से 14 और 0 से 14 आती है, और 65 ईयर्स एंड एबव आती है। तो 0 से 14 और 65 ईयर्स प्लस, तो ये सब डिपेंडेंट पॉपुलेशन में आते हैं ये लोग। रिलेवेंट मैकेनिज्म क्या है, तो की मैकेनिज्म यहाँ पे ट्रांसलेट किया गया है क्या, Demographic bonus to economic dividend, employment दीजिए जो कि मैं आपको पहले बताया, स्किल दीजिए, हेल्थ दीजिए, और कंडीशन ऑफ गवर्नेंस अच्छी होनी चाहिए, एम्प्लॉयमेंट होनी चाहिए, जॉब क्रिएशन होनी चाहिए, तभी जाके economic डिविडेंड ये बन पाएगा। इंडिया जनरेट करे सफिशिएंट क्वालिटी ऑफ जॉब, अगर जॉब नहीं डेवलपमेंट करेगा, जॉब डेवलप नहीं करेगा तो प्रॉब्लम निकल के आएंगी। ऐसी चीज़ें बोली गई हैं। तो लोगों को एजुकेट करे, स्किल जनरेशन करे अपने पॉपुलेशंस को, और स्किल्ड और हेल्थ दोनों वर्कफोर्स का सही होना चाहिए, और गुड गवर्नेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी जाके यहाँ पे चीज़ें हम लोगों को अचीव हो पाएंगी। पर्सपेक्टिव में क्या बात ही बोली गई है यहाँ पे कि relatively younger population of India provide higher support ratio, there is lesser disease और डिसेबिलिटी केयरिंग और बर्डन। तो जो भी यंग पॉपुलेशन है वो सही में एक डिविडेंड के रूप में है, लेकिन अगर स्किल्ड और एजुकेटेड और हेल्थ अच्छा है तो ये चीज़ें निकल के आएंगी। पोटेंशियल तो है ही, बूस्ट कर सकता है per capita GDP by an additional 43% यहाँ पे बातें करेंगे 2026 तक। देखते हैं हम अपने इस पॉपुलेशंस को किस हद तक ले जा सकते हैं। और पॉलिसीज़ की जो मैं बोला, पॉलिसीज़ की बातें बोली गई हैं यहाँ पे, हाई क्वालिटी का एजुकेशन, हेल्थ और एम्प्लॉयमेंट और एम्पावरमेंट ऑफ the people भी और चिल्ड्रन की भी ज़रूरत यहाँ पे है, तभी जाके हम इस डेमोग्राफिक डिजास्टर से निकल के डेमोग्राफिक डिविडेंड तक पहुँच पाएंगे, नहीं तो हम लोगों की पॉपुलेशंस और हमें प्रॉब्लम में क्रिएट कर सकती हैं। ऐसी चीज़ें यहाँ पे एडिटोरियल में निकली हैं। रसिया जो है ऑयल इंपोर्ट करता है इंडिया का, Russia oil import to India rises further, तो यहाँ पे बढ़ गई है ऑयल इंपोर्ट। और देखते हैं यहाँ पे क्या आता है। तो एक ट्रेड डेफिसिट के रूप में यहाँ पे देखी गई है। ये इक्वेशंस ऐसी हैं जो एक प्रकार से वर्ल्ड के लिए भी चिंता का विषय बनती जा रही हैं। भारत जो है एक ऐसा देश है जो वर्ल्ड में न्यूट्रल रहने वाला देश है, वो किसी की कोई भी लैंड को ऑक्यूपाई नहीं करता है। लेकिन अभी रिसेंटली जो बात चली गई है रशिया और यूक्रेन की लड़ाई में, तो जो वेस्ट के वर्ल्ड हैं वो एक तरफ हो गए हैं और जो ईस्ट के वर्ल्ड हैं वो एक तरफ हो गए हैं। तो यहाँ पे डिवीजन कहीं ना कहीं दिख रहा है इस चीज़ में, और ईस्टर्न वाले ईस्ट को सपोर्ट करते हुए दिख रहे हैं कई सारे कंट्री, और वेस्ट वाले तो एक ग्रुप बना के आ रहे हैं किसको, रसिया को रेसिस्ट करने के लिए। देखते हैं आगे क्या होता है। यहाँ पे जो बात हो रही है, भारत जो है, इंडिया जो है ऑयल इंपोर्ट कर रहा है कहाँ से, रसिया से। क्यों कर रहा है यहाँ पे, क्यों? क्योंकि इसको सस्ते दाम में चीप रेट पे ऑयल मिल जा रहा है। चीप रेट पे ऑयल मिल जाने की वजह से यहाँ से ये सऊदी अरब से, इराक से, यहाँ से थोड़ी सी कटौती है, लेकिन अभी भी टॉप पे इराक से हम लोग ऑयल इंपोर्ट करते हैं क्योंकि वहाँ भी पास में है, बहुत नज़दीक में है और हमें सस्ती मिल जाती है। लेकिन बात करी जाए रसिया से, तो रसिया से जो हम लोग पहले इंपोर्ट करते थे उसका कई गुना हम लोग अब इंपोर्ट करने लगे हैं, जिसके कारण वेस्ट वालों को प्रॉब्लम निकल के आ रही है। तो यूक्रेन और रसिया की लड़ाई में भारत को कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली लाभ तो मिल ही रहे हैं और साथ में economic बेनिफिट भी मिल रहे हैं। तो हर प्रकार से यहाँ पे लाभ दिखाई जा रही है। ये ऑयल इंपोर्ट का रेशियो है, India's crude oil import April February में यहाँ पे देख सकते हैं। इराक अभी भी पहले नंबर पे है, सऊदी अरेबिया जो दूसरे नंबर पे है वो गिर चुका है, रसिया यहाँ पे टॉप कर रहा है। तो देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे India crude oil import in the last 7 month की बात करी जा रही है, तो ये इराक को भी पीछे छोड़ के ऊपर के आसपास निकल रहा है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। इंडिया का इंपोर्ट फ्रॉम रसिया और ये जो इंडिया टोटल इंपोर्ट दिखाया जा रहा है, तो फार्मास्यूटिकल्स और फर्टिलाइजर, सनफ्लावर ऑयल में और न्यूज़ प्रिंट पे, तो इंडिया का जो इंपोर्ट रसिया से है इन सब फील्ड में यहाँ पे किया गया है।
इंडिया का एक्सपोर्ट रसिया में हम लोग क्या करते हैं एक्सपोर्ट, वो देखिए। तो यहाँ पे फार्मा प्रोडक्ट और क्रस्टेशियन, टी, चाय वगैरह, कॉफ़ी और एक्सट्रैक्ट, ये सारी चीज़ों का हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं, जो कि आपको न्यूज़ में आना चाहिए। ये यहाँ पे इम्पोर्टेंट एक न्यूज़ निकल के आई है कि लॉक बीट रैंसमवेयर क्या है। तो आपको सबसे पहले बता दूं तो रैंसमवेयर क्या होता है। ये एक प्रकार से प्रोग्रामिंग वायरस होते हैं ये, और ये आपके कंप्यूटर में अगर एक बार आ जाए तो आप ये आपसे रैंसम लेते हैं, डिमांड लेते हैं, पैसा मांग सकते हैं या फिर कोई कार्य करने के लिए बोल सकते हैं, तभी आपकी पीसी सही से वर्क करेगी, नहीं तो ये प्रॉब्लम में क्रिएट करती है। इसी को रैंसमवेयर बोलते हैं। लेकिन लॉक बीट क्या है वो हम देखेंगे। लॉक बीट एक ऐसा रैंसमवेयर है जो टारगेट कर रहा है किसको, एप्पल कंप्यूटर को टारगेट कर रहा है किसको, एप्पल कंप्यूटर को। यहाँ पे और रिसेंटली अभी निकल के आई है ये चीज़ें। तो रैंसमवेयर जो है पहले डब किया गया था ABCD virus के नाम से, लेकिन यहाँ पे लॉकबिट रैंसमवेयर डिज़ाइन किया गया है किसको इन्फिल्ट्रेट करने के लिए, तो विक्टिम सिस्टम ऑफ इनक्रिप्ट और इम्पोर्टेंट फाइल्स, जो भी इम्पोर्टेंट फाइल्स हैं उसको इनक्रिप्ट कर देगा, निकालेगा। और ये एक गैंग है इसके पीछे जो लॉकबिट रैंसमवेयर गैंग रिपोर्ट करी गई है, वही इसको ऑपरेट कर रहा है। तो लॉकबिट रैंसमवेयर यूज किया गया है किसमें, टारगेट इंटरप्राइज को भी, ऑर्गेनाइजेशन को भी, जो भी बिजनेसमैन है उनको, और इंस्टीट्यूट और ऑर्गेनाइजेशन को भी टारगेट किया जा रहा है। खास करके US, China, India, Ukraine, Indonesia में यहाँ पे अटैक ऑनलाइन हो रही है। तो ये चीज़ों में भी रिकॉर्ड किया गया है, यूरोप में भी, फ्रांस, जर्मनी, यूके में भी करी गई है। तो लॉकबिट टारगेट क्यों कर रहा है मैक ओएस को, एप्पल को क्यों टारगेट कर रहा है, वो भी देख लेते हैं। तो हिस्टोरिकली बात करी जाए तो ransomware targeted Windows, Linux, YWare, XC server, तो इन सर्वर को भी टारगेट बहुत पहले ये कर चुका है। लेकिन LockBit is now working to create encrypt targeting Mac OS for first time. तो पहली बार ये ऐसा निकल के आया है कि ये मैक ओएस को भी टारगेट कर रहा है। अब देखते हैं ये कहाँ तक एप्पल वाले अपनी सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते हैं, जो इतनी सिक्योरिटी सिक्योरिटी चिल्लाते हैं। अब रैंसमवेयर मार्केट में आ गया है लॉकबिट के नाम से, तो देखते हैं इसमें कैसी सिक्योरिटी ये प्रोवाइड कर पाते हैं। तो एप्पल के लिए भी एक चैलेंजिंग टास्क होगी और वर्ल्ड के सिक्योरिटी के लिए भी एक चैलेंजिंग टास्क होगी, लॉकबिट रैंसमवेयर को कैसे रेसिस्ट किया जाए। तो ये प्रॉब्लम निकल के ग्लोबली आई है। ये रैंसमवेयर के पीछे कौन है, तो लॉकबिट का एक गैंग चलाता है इसको, और ये गैंग रैंसम के रूप में बहुत सारी चीज़ें करवा सकता है। तो ransom as a service RAAS RAAS इसको बोली गई है और ये साइबर अटैक में इसका इस्तेमाल करी जाती है। Willing party cut down depositions, ये आपको डिमांड के रूप में कुछ भी करवा सकते हैं, डिमांड रख सकते हैं। तो इससे कैसे प्रोटेक्ट हों, तो सबसे पहले बात यह है कि अपनी एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखिए और स्ट्रॉन्ग ऑथेंटिक पासवर्ड रखने की आवश्यकता बोली गई है। और लिमिटेड यूज के लिए भी बोली गई है कि साइबर से जो सेफ लाइन है सर्वर पे उसी पे वर्क करिए, जिसके कारण आप सेफ रह सकते हैं। अभी तक कोई इसका बचाव का सॉल्यूशंस नहीं मिला है। देखते हैं क्या होता है आगे। ये एक जो the Hindu का एडिटोरियल है, ये क्या है आप इसके बारे में बताइए। ट्विटर जो है अभी रिसेंटली ब्लू टिक, आपको याद होगा मैंने अभी एक दो दिन पहले पढ़ाया है, ब्लू टिक जो है बड़े बड़े लीडरों पे हटा दिया गया। इवन भारत के कैबिनेट कितने सारे लोगों से ब्लू टिक छीन लिया था, किस पे? ट्विटर पे। तो ट्विटर का हैंडल जो है ब्लू टिक देता है आपको एक विशेष पहचान, जिसके कारण मिल जाती है और लोगों को मालूम चलता है कि ये आदमी सही है। वो चीज़ें हटा दी गई थी अभी ट्विटर के द्वारा, लेकिन अभी पुनः उसको रीइंस्टेट कर दी गई है, पुनः ला दी गई है। Cases of aviation staff caught smuggling gold double in 2022-2023। तो बताइए, जो भी पायलट हैं देश के, वो अगर गोल्ड स्मगल करेंगे तो पायलट को और देश को कितनी <laughs> सारी समस्याएं हैं ये देश देख सकता है। तो पायलट को क्या अच्छी यहाँ पे सैलरी नहीं मिल रही है क्या, ये भी एक क्वेश्चन है। और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से कर क्या रहे हैं अपने एयरपोर्ट पे लोग जो ये चीज़ें स्मगल हो रहे हैं पायलट के द्वारा और एविएशन स्टाफ के द्वारा। यहाँ पे एविएशन स्टाफ मैं लूँगा, पायलट नाम नहीं लूँगा। तो एविएशन स्टाफ में बहुत सारे क्रू मेंबर होते हैं जिसके कारण यहाँ पे स्मगलिंग हो रही है। तो एविएशन स्टाफ को यहाँ पे पकड़ा गया है। 2022-23 का जो आंकड़ा है गोल्ड स्मगलिंग का, वो मुंबई में सबसे ज़्यादा है, दिल्ली उसके बाद आती है, चेन्नई फिर आती है, फिर कलकत्ता आती है, फिर कोचीन, फिर हैदराबाद। तो गोल्ड जो साइज है 604 kg की मुंबई में 2022-23 में ये एक ईयर का आंकड़ा यहाँ पे निकल के आई है। देखते हैं आगे क्या होता है। तो सिल्वर की स्मगलिंग जो है वो डीप हुई है और स्मगलिंग जो है स्पाइक हुई है गोल्ड की, जो कि अभी आगे बढ़ गई है। तो देखते हैं सिक्योरिटी कैसे इसको डील करती है। ट्रंप जो है रिस्ट्रिक्ट किए हैं एबॉर्शंस राइट को, एबॉर्शन राइट को यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट करने की बात करी है। देखते हैं क्या होता है। Azerbaijan set up first check point on key route to arch rival Armenia. तो यहाँ पे चेक पॉइंट एक बनाने की बात करी गई है। यूके जो है टेस्ट किया है new emergency alert system on millions of phones. तो मिलियंस ऑफ फोन में न्यू इमरजेंसी सिस्टम चेक किया है, यूके टेस्ट किया है। देखते हैं क्या होता है। लेबर पार्टी यूके की जो है प्रोमिनेंट एमपी को रेसिज्म के रिमार्क पे, एक रेशियल रिमार्क पे भेद, कलर भेद के रिमार्क पे यहाँ पे उनको क्या किया गया है, डायना एबोट को वहाँ से डिसक्वालीफाई कर दिया गया है। अभी रिसेंटली ये भी एक न्यूज़ में है क्योंकि राहुल गांधी की डिसक्वालिफिकेशन हुई है। तो Diane Abbott MP on Sunday pending an investigation into the comment she made that Jewish people, यहाँ पे किस पे कमेंट किया, Jewish people were not subject to racism all their lives. तो वो अपने स्टेटमेंट से यहाँ पे फंस गई और लेबर पार्टी इनको जिसके कारण प्रॉब्लम में डाल दिया है। आगे देखते हैं नेक्स्ट जो एडिटोरियल जो PIB का न्यूज़ में डाला हूँ। तो टूटीकोरिन एक पोर्ट है, क्या आप बता सकते हैं कि ये कहाँ पे पोर्ट स्थापित है? ये पोर्ट है आपके तमिलनाडु में, मैं यहाँ पे बोल दे रहा हूँ। और यहाँ पे ट्री प्लांटेशन करी गई है। ट्री प्लांटेशन की वजह से PM यहाँ पे अपलॉड किए हैं, यहाँ पे इनको बधाइयाँ दिए हैं। ये पर्यावरण सुरक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही अच्छी बातें हैं। नेक्स्ट जो न्यूज़ आती है वो देखते हैं। अभी इतिहास में भारत के सबसे पहला सेंसस वाटर बॉडीज़ की कराई गई है और ये कौन सी मिनिस्ट्री कराई है? तो जल शक्ति मिनिस्ट्री, उनके मिनिस्टर कौन है? श्री गजेंद्र सिंह शेखावत जी ने यहाँ पे कंडक्ट कराया है पहला वो सेंसस किस पे? Water bodies. तो वाटर बॉडीज़ भारत में कितने हैं ये पता चल जाएगा, उनकी क्वालिटी है ये पता चल जाएगा, उसमें मरीन है कि नहीं, मरीन एनिमल है कि नहीं ये पता चल जाएगा, ये सारी चीज़ें पता चल जाएगा और जो वाटर बॉडीज़ का हेल्थ है वो हम लोग जांच कर सकेंगे। तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें निकल के आई हैं। Census provide comprehensive inventory India's water resources, किसको? नेचुरल और मैन मेड वाटर बॉडी, ये दोनों का हुआ है। याद ध्यान रखिए, अगर UPSC water bodies के फर्स्ट सेंसस से क्वेश्चंस बनाएगा तो ये स्टेटमेंट यहाँ से तोड़ के बनाएगा, ओनली नेचुरल या फिर ओनली मैन मेड। तो ये याद रखने वाली है, जिसमें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, पॉन्ड्स, टैंक्स, लेक्स और मोर। तो ये कलेक्ट करेगा डाटा और इंक्रोचमेंट जो ही है उसका भी डाटा ये कलेक्ट करेगा। तो सेंसस क्या हाईलाइट करेगी कि डिस्पैरिटी क्या है रूरल में और अर्बन एरिया में, क्या क्या दिक्कतें हैं और रूरल अर्बन में कौन अधिक है। तो देखते हैं इसके डाटा को डिटेल से देखेंगे। तो 6th minor irrigation census in order to have a comprehensive national database of all water body. तो 6 माइनर इरिगेशन सेंसस यहाँ पे जो लॉन्च करी गई है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है ये इरिगेशन सेंसस, उसके बारे में यहाँ पे बात करी गई है। तो information on all important aspects of the water body, जो कि मैं पहले बताया आपको, हाँ बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली इसको डील किया जाएगा, इस डाटा को एनालाइज किया जाएगा इस सेंसस में। सेंसस जो है took into account all type of usage of water body like irrigations, industry, pisciculture, domestic, drinking, recreation, religious grounds, water recharges. तो हर प्रकार के चीज़ों को यहाँ पे सेंसस अकाउंट में लिया है, जिसके कारण इस सेंसस में मिली है। तो इसके की फीचर क्या है वो देख लेते हैं। तो 24,24,540 वाटर बॉडीज़ को यहाँ पे लिस्टिंग की गई है, जिसमें 97% जो है वाटर बॉडीज कहाँ पे हैं, रूरल एरिया में है, ओनली 2.9% जो है अर्बन एरिया में मेंसेज हैं। तो यह एक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, डाटा आपको याद होना चाहिए। जिसमें टॉप 5 स्टेट की बात करी जाए अगर तो वेस्ट बंगाल आता है, उत्तर प्रदेश आता है, आंध्र प्रदेश आता है, उड़ीसा, आसाम, ये सारे कंट्री आते हैं। तो 63% of the total water body in the country account करते हैं। टॉप 5 स्टेट की अगर फिर बात करी जाए जो कि वाटर बॉडी अर्बन एरियाज के आते हैं, तो उसमें भी वेस्ट बंगाल आ रहा है, तमिलनाडु आता है, फिर केरला, उत्तर प्रदेश और त्रिपुरा आता है। जी कि 5 जो स्टेटें हैं वो अर्बन एरिया में है। तो अर्बन एरिया का जो रूरल एरिया में अगर बात करें इसमें, तो इसके 5 जो स्टेट आते हैं उसमें भी वेस्ट बंगाल आते हैं, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और आसाम, उड़ीसा, ये कंट्री, ये स्टेट आते हैं। 59.5% ऑफ वाटर बॉडीज जो ली गई है वो पॉन्ड्स ली गई है। उसके बाद जो है टैंक्स 15.7% ली गई है, रिजर्वायर जो है 12.1% ली गई है, वाटर कंजर्वेशन स्कीम जो है टैंक, चेक डैम 9.3% ली गई है, लेक 0.9% है, अदर्स 2.5% है। ये तो इम्पोर्टेंट डाटा है, यहाँ से क्वेश्चंस पूछ सकता है, इसलिए मैंने इम्पोर्टेंट डाटा को डाला है। 55.2% ऑफ वाटर बॉडीज जो है ऑन बाई प्राइवेट एंटिटी, तो जो प्राइवेट एंटिटी हैं इनके मालिक हैं 55.2%, 44.8% of water body public domain ownership में आ रहा है। Out of all public owned water body maximum जो वाटर बॉडीज है वो क्या है, पंचायत के आसपास में आती हैं और स्टेट इरिगेशन, स्टेट WRD में आती हैं। All private owned water body maximum water body जो है हैंड्स ऑफ इंडिविजुअल ऑनर के आसपास आती हैं। यहाँ पे बात करी जाए टॉप 5 स्टेट जो प्राइवेट ओन्ड हैं उसमें क्या आती है, वेस्ट बंगाल, आसाम, आंध्रा आती है। और out of all in use water body जो वाटर बॉडी प्रयोग में आती हैं, मेजर वाटर बॉडी रिपोर्ट किया गया है कहाँ पे, pisciculture followed by irrigation. तो सबसे ज़्यादा जो वाटर बॉडी यूज हो रही है वो पीसी कल्चर किसके लिए, फिश के लिए यूज होता है और इरिगेशन के लिए उसके बाद यूज होता है। तो मछली पालन में ये जो वाटर बॉडीज हैं वो ज़्यादा यूज हो रही हैं, उसके बाद इरिगेशंस आ रही हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान देने वाली बात है। टॉप 5 स्टेट की बात करी गई है major use of water body in pisciculture West Bengal, Assam, और इसमें भी वेस्ट बंगाल आगे आता है, तो वेस्ट बंगाल लगभग सब चीज़ में आगे आता है, ये याद रखिएगा। Top 5 state use of water body irrigations की बात करी गई है, तो इसमें सबसे पहला राज्य निकल के आता है झारखंड, जो कि दूसरा है, ये याद रखिएगा। तो जो इरिगेशंस में पहला निकल के आ रहा है वो झारखंड निकल के आ रहा है, और जो यूजेस में निकल के आ रहा है वेस्ट बंगाल लगभग हर चीज़ में निकल के आ रहा है। यहाँ पे 78% वाटर बॉडीज जो are man made water body और 22% are natural water bodies की बातें बोली गई हैं। ये डाटा इंपॉर्टेंट है और ये डाटा आपको याद होना चाहिए। ये जितनी भी वाटर बॉडीज हैं इनके एरिया और हेक्टेयर की बात करी जाए वो भी देख लेते हैं। तो 72.4% ऑफ वाटर बॉडी स्प्रेड है लेस देन 0.5 हेक्टेयर, यानी बहुत छोटे हैं। 72.4% ऑफ वाटर बॉडी 0.5 हेक्टेयर से कम है। 13.4% का जो डाटा है वो वाटर बॉडी 0.5 से 1 हेक्टेयर तक है, 0.5 से 1 हेक्टेयर तक 13.4% तक जाती है। और 11.1% जो है वाटर बॉडी वो 1 से 5 हेक्टेयर के आसपास आते हैं। जो सबसे बड़े हैं वो 3.1% तक आते हैं, जो 5 हेक्टेयर से बड़े हैं। ये डाटा इंपॉर्टेंट है, आपको याद होना चाहिए। अभी रिसेंटली एक सेप्सिस बीमारी आई है, वो क्या है? तो ये एक bacterial, fungal, viral infection can lead to sepsis. तो सेप्सिस है क्या उसके बारे में देखेंगे। और सेप्सिस एंड सेप्टिक शॉक एक ऐसा condition can occur from infection acquired while an individual is hospitalised. तो अगर कोई इंडिविजुअल हॉस्पिटलाइज है तो वहाँ से इन्फेक्शन प्राप्त कर सकता है, इन्फेक्शन एक्वायर कर सकता है। हाउएवर जबकि it can also occur from infection acquired in the community. तो ये कम्युनिटी से भी एक्वायर्ड हो सकता है, तभी इसको सेप्सिस बोलेंगे, और हॉस्पिटल में जाता है वहाँ से भी एक्वायर्ड हो सकता है। तो यहाँ पे कॉमन कॉजेज हैं सेप्सिस के, वो भी हम देखेंगे। These include infection of the respiratory. तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में प्रॉब्लम करता है, ये कारण बनता है। तो क्या pneumonia for example, genitourinary और urinary system such as urinary tract में भी infection, kidney infection, gastro problem infection, health care setting, और ये चीज़ों में इन्फेक्शंस कर सकता है। और सेंट्रल नर्वस सिस्टम में भी, जिसको मेनिंगिटिस कहते हैं, यहाँ भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो as well as skin and soft tissue को भी ये वाउंड कर सकता है, बर्न कर सकता है, ये इसमें प्रॉब्लम है, इस सेप्सिस को कॉज कर सकता है। तो इसके बारे में आप जरूर जानिए। क्वेश्चंस अगर यहाँ से बनता है तो आपके एग्जाम में आ सकता है। और ये मेरी आप लोगों से अपील है कि पृथ्वी को ग्रीन और हेल्दी बनाने में मदद करें। अगर आपको ये चैनल अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें, ताकि यूट्यूब को एक फीडबैक चला जाए, जिसके कारण यूट्यूब चैनल को प्रमोट करता है। तो thank you for watching PURA ACADEMY. यहाँ पे the Hindu का एडिटोरियल मैं कवर करता हूँ। Thank you for watching PURA ACADEMY.